अगर आतंकवाद का नाम आता है तो सबसे पहले हमारे दिमाग में का नाम आता है पाकिस्तान का, है ना, और साथ ही नाम आता है हमारे दिमाग में कश्मीर का। क्योंकि क्या है, आजकल पिछले कुछ दिनों में देखा जा रहा है कि कश्मीर में आतंकी घटनाएं बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं और इसका सबसे पहला कारण है क्या, I S और मतलब इस्लामिक स्टेट्स और इंडियन मुजाहिदीन संगठन, जो कि क्या कर रहे हैं, हमारे देश पे बाहर से लगातार अटैक करते हैं। और उनसे भी ज़्यादा जरूरी है कि हमारे देश के युवा, खासकर कश्मीरी युवा, इनको चाहिए कि वह इन आतंकवादियों की बातों में ना आए और हमारे सैनिकों पर पत्थरबाजी जैसी घटनाएं ना करें। और अगर ऐसा होता है तो अभी हाल ही में भारतीय सेना द्वारा घाटी में ऑपरेशन ऑल आउट चलाया गया है ना, जिसके अंतर्गत बहुत सारे आतंकियों को हमने ढेर किया है पिछले साल। तो वह ऑपरेशन लगातार अभी भी जारी है। और अगर कश्मीरी युवा हमको अपना भाई नहीं मानते हैं, हमारे देश के नागरिकों को अपना भाई नहीं मानते हैं, तो हम भी ये करेंगे कि हम भी उनको अपना भाई ना मान के अपना दुश्मन मानेंगे और उन पर हम सैनिकों को, जैसे कि मतलब अभी पता चला है कि हमारे सिपाहियों ने उन पर हथियार उठाए हैं, तो आगे भी वह जारी रहेगा। और अगर बात करना चाहेंगे हमारे देश की एकता की, मतलब राष्ट्रीय सुरक्षा की, तो हमारे देश की सुरक्षा के लिए हमारे जवान तैनात हैं और हमको इसकी सुरक्षा के लिए स्वयं से भी प्रयास करने चाहिए। साथ ही हमारे जवान तो हैं ही जो हमारे देश की सुरक्षा के लिए लगातार लगे हुए हैं। मैं उनको धन्यवाद देता हूं ऐसे सभी जवानों को जो हमारी सीमाओं के साथ साथ हमारे देश की संप्रभुता, अखंडता और एकता की रक्षा करते हैं। और साथ ही सभी ऐसे जवान जो कि हमारी सुरक्षा के लिए अपनी ड्यूटी के दौरान शहीद हो जाते हैं, उन सभी को मैं धन्यवाद देना चाहूंगा। और उनके परिवारों को मैं ये कहना चाहूंगा कि हम सभी आपकी इस दुख की घड़ी में हम सभी आपके साथ खड़े हुए हैं। जय हिंद, जय जवान।
फोन पे नजर हर वक्त रखते हो बेटी की फोन पे नजर, ये भी तो देखो बेटे क्या करते हैं इंटरनेट पर। बेटी से कहते हो, बेटियों से कहते हो घर की इज्जत खराब मत करना, बेटों से क्यों नहीं कहते किसी और के घर की इज्जत से खिलवाड़ नहीं करना। जो भाई जो भाई अपनी बहन को फोन चलाते देख खड़कता है, वही भाई अपनी गर्लफ्रेंड के किस्से घर में हंस हंस के सुनाता है। अगर भाई अगर भाई अपनी गर्लफ्रेंड की बात कहते करे तो घर वाले कहते बेटा बड़ा हो गया, और बहन अगर अपने दोस्तों से भी बात करते करे तो कहते हैं देखो पागल हो गई, इसका दिमाग खराब हो गया। पहले घर से शोषण बंद करो, पहले घर से शोषण बंद करो, फिर शिकायत करना समाज से। हर बेटे से कहना हर बेटी की इज्जत करे आज से। दोस्तों बेटियों के बाबत मैं क्या कहूँ, बेटियों के बाबत मैं क्यों क्या कहूँ, अरे क्यों बोए जाते हैं बेटे उगाती हैं बेटियां, क्यों बोए जाते हैं बेटे उगाती हैं बेटियां, खान पान बेटों में और लहलहाती हैं बेटियां, क्यों पढ़ाए जाते हैं बेटे पढ़ जाती हैं बेटियां, एवरेस्ट तक ठेले जाते हैं बेटे और चढ़ जाती हैं बेटियां, क्यों रुलाए जाते हैं बेटे और रोती हैं बेटियां, बेटे होते हैं कुल का ताज, दो दो कुलों की लाज होती हैं बेटियां, क्यों बोए जाते हैं बेटे उगाती हैं बेटियां। होली रंगोली मेहंदी का त्योहार नहीं होता, होली रंगोली मेहंदी का श्रृंगार नहीं होता, भाई दूज का त्योहार नहीं होता, सूने रह जाते घर आंगन अगर इस धरती पर बेटियों का अवतार नहीं होता। धन्यवाद।
और राष्ट्रीय सुरक्षा, हमारे देश की राष्ट्रीय सुरक्षा और हमारे देश को आज़ाद करवाने में बहुत से क्रांतिकारियों ने योगदान दिया और उनकी उनकी पंक्तियों को मतलब मैं कुछ पंक्तियों के आधार पर उनका गुणगान करना चाहता हूँ। जलती रही नारियां जौहर में, जलती रही नारियां जौहर में, भेड़िए फिर भी मौन थे। जलती रही नारियां जौहर में, भेड़िए फिर भी मौन थे। हमें बताया गया अकबर महान, तो फिर महाराणा प्रताप कौन थे? जलती रही नारियां जौहर में, भेड़िए फिर भी मौन थे। हमें बताया गया अकबर महान, तो फिर महाराणा प्रताप कौन थे? और सड़ती रही सड़कों पे लाशें, सड़ती रही सड़कों पे लाशें, सड़ती रही सड़कों पे लाशें, और गांधी फिर भी मौन थे। हमें बताया गया कि गांधी के चरखे से आजादी आई, तो फिर फांसी पर लटकने वाले पच्चीस पच्चीस साल के नौजवान कौन थे? हालात मुल्क देखकर रोया न गया। क्या हालात मुल्क देखकर रोया ना गया, हालात मुल्क देखकर रोया गया, रोया ना गया। कोशिश की हजार, कोशिश की हजार, फिर भी मुंह ढककर सोया ना गया। कोशिश की हजार, फिर भी मुंह ढककर सोया सोया ना गया। झूले थे कई फांसी पर और कईयों ने गोली खाई थी। झूले थे कई फांसी पर और कईयों ने गोली खाई थी। क्यों झूठ बोलते हो साहब कि गांधी के चरखे से आजादी आई थी? क्यों झूठ बोलते हो साहब कि गांधी के चरखे से आजादी आई थी? और मैं राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए बहुत ही अपना मतलब अपनी जिम्मेदारी देना चाहता हूं, इसलिए मैं भारत माता से एक ही निवेदन करूंगा, प्यार की चिड़िया को चहकता छोड़ आया हूं, प्यार की चिड़िया को चहकता छोड़ आया हूं, किसी के गजरे की महक को छोड़ आया हूं, किसी के गजरे की महक को छोड़ आया हूं। मुझे अपने सीने से लगा लेना ये भारत माँ, मुझे अपने सीने से लगा लेना ये भारत माँ, क्योंकि तेरे लिए मैं अपनी माँ को तड़पता छोड़ आया हूँ, क्योंकि मैं तेरे लिए अपनी माँ को तड़पता छोड़ आया हूँ।
हैं। आतंकवाद आया है, आतंकवाद के कारण जो घटनाएं होती हैं, हमारे कारण, हमारे आतंकवाद के कारण हमारे देश में जो घटनाएं होती हैं, जो व्यक्ति शहीद होता है, जो शहादत देता है, उसकी बेटी, पत्नी, बहन, जिस घर का दीपक बुझ जाता है उसे पता होता है रात में खाने, रात जिस घर का दीपक बुझ जाता है उसे पता होता है रात में खाने का, उस भोजन का स्वाद क्या होता है।
मेरा विषय है स्किल इंडिया। अब ये कौशल विकास योजना के अंतर्गत प्रशिक्षण हो रहे हैं। बहुत से प्रशिक्षण, जैसे हमारे यहाँ से भी कुछ लोगों ने प्रशिक्षण किए हैं और वो रोजगार, स्वयं का रोजगार डाल लिया है कुछ लोगों ने, कुछ लोग बाहर जाकर भी रोजगार। युवा नहीं चाहते कि हम योजनाओं का लाभ लें, लेकिन आज के युवा क्या चाहते हैं, नेट मिल जाए, व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर बस पोस्ट डालना, यही काम रह गया है आज के युवाओं का। सबसे बड़ी विडंबना है फेसबुक, व्हाट्सएप और ट्विटर। इन्हीं पर दिन भर देखो तो भाई लोग इसी पर घुसे रहते हैं, मोबाइल में उनको घुस जाते हैं। अगर इसका सही उपयोग किया जाए तो आज का युवा फ्रांस, जापान, यू एस ए इससे भी आगे निकल सकता है।
जय हिंद, जय भारत।
तो देखिए, जो हमारे किसान हैं, जब से आज़ादी से जो सरकार चला रहे हैं, उन्नीस सौ सत्तर का आंकड़ा देखा जाए तो छिहत्तर प्रति क्विंटल गेहूं का दाम था, जो दो हज़ार चौदह में पैंतालीस साल बाद बढ़ के हो गया चौदह सौ पचास। और जो उन्नीस सौ उन्नीस सौ छिहत्तर में जो शिक्षकों की वेतन थी तीन सौ से एक सौ बीस गुना बढ़कर किसानी करने पे आ जाएंगे। और आज किसान पूरी लागत लगाकर आधी लागत प्रति एकड़ में करीबन बीस हजार की लागत आ जाती है करीबन पूरा, अगर बुवाई जुताई गहाई सब कुछ लगा लिया जाएगा तो उसका। तो इसी प्रकार मैं यह कहना चाहूँगा कि हमारी सरकार को किसानों को भी देखना चाहिए जो देश को चलाता है। तो जय हिंद।
कि हमारे युवाओं को भी जो चुनाव में जीत कर नहीं आ सकते हैं या चुनाव नहीं लड़ते हैं, लेकिन उनमें एक राजनीतिक सोच का विकास होना चाहिए। उनको भी राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय, सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक विषयों पर अपने विचार रखने चाहिए और उन विषयों को में से चुनिंदा विषयों को सिलेक्ट करके राष्ट्रीय स्तर तक पहुंचाया जाए, जिससे कि राष्ट्रीय राजनीति में, नीतियों के निर्धारण में हमारे युवाओं के विचारों का समन्वय किया जा सके।
एक ऐसा व्यक्ति जो फांसी के फंदे को चूम लिया। मौत केवल उनका सपना नहीं था, उनकी गढ़ी हुई एक रचना भी थी जिससे देश में क्रांति आई। ऐसे शहीद को सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार अठारह में शहीद का दर्जा दिया जाता है। तो मैं और मेरे कुछ इंकलाबी भाई जो शहीद आजम भगत सिंह के शायद फैन हैं और उनके लेखों को पढ़कर अपने जीवन को मैंने सुधारा है, तो हम सभी ने यह प्रयत्न करने की कोशिश की है दमोह जिले से एवं हटा हटा दमोह जिले की जितनी तहसीलें हैं उन सभी से हमने लड़कों को जो कि अठारह वर्ष से पूर्ण हो चुके हैं उनको एकत्रित करने की कोशिश की है। शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत, इंकलाब जिंदाबाद।